नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar police forest guard forester भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा हुई स्थगित। इन दो जिलों में जमीन की खरीद बिक्री हुई आसान। राज्यों में पाबंदियों के बीच नहीं रुकेगा शिक्षक नियोजन का काम। राज्य में ethanol उद्योग लगाने के लिए आसानी से मिलेंगे लोन। कोरोना संक्रमण से लोगों को घबराने की जरूरत नहीं। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar police forest guard forester भर्ती की शारीरिक परीक्षा हुई स्थगित। Bihar Police में Forest Guard की नौकरी के लिए परीक्षा देने का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए कुछ दिन और इंतजार करना पड़ सकता है। कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर Forest Guard और Forester के पदों पर भर्ती के लिए होने वाली शारीरिक परीक्षण और शारीरिक दक्षता परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। बता दें, यह परीक्षा 10 जनवरी से 12 जनवरी 2022 तक होने वाली थी। इसको लेकर सीएसबीसी ने कहा है कि इन परीक्षाओं की नई तारीख की सूचना परिषद की वेबसाइट और मुख्य समाचार पत्रों के माध्यम से अलग से प्रकाशित की जाएगी। साथ ही अभ्यर्थियों को एडमिट कार्ड को सुरक्षित रखने को कहा गया है, क्योंकि इसी के आधार पर परीक्षा होगी। बताते चले कि इस भर्ती परीक्षा से Forest Guard के चार सौ चौरासी और फॉरेस्ट के दो सौ छत्तीस पदों पर नियुक्ति होनी है। इन दो जिलों में जमीन की खरीद बिक्री हुई आसान। राज्य के रोहतास और कैमूर जिले के किसानों को सरकार ने बड़ी राहत दी है, जिसके तहत दो सौ उनचालीस मौजा कर्मियों की कमी की वजह से चकबंदी अधिसूचित होने के बावजूद भी काम नहीं हुआ था, लेकिन अब इन दोनों जिलों के ही सभी दो सौ उनचालीस मौजों के जमीन विक्रेताओं को चकबंदी ऑफिस के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। वो इसीलिए क्योंकि राजस्व और भूमि सुधार विभाग ने चकबंदी निदेशालय के मुक्ति प्रस्ताव को सहमति दे दी है। अब यहां भूमि सर्वेक्षण के बाद और नई तकनीक से इन मौजों में चकबंदी का काम पूरा किया जाएगा। इसके बाद यहां जमीन की खरीद बिक्री का काम बिना किसी रुकावट के हो सकेगा। Bihar में करीब पांच करोड़ लोगों की बढ़ी आबादी। Bihar की जनसंख्या का अनुमान निकाला गया है, जिसके तहत यहां की आबादी करीब पंद्रह करोड़ हो गई है। बताते चले कि पिछले जनगणना के अनुसार आबादी दस करोड़ थी, मगर भारत निर्वाचन आयोग के आदेश के बाद मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय ने लंबित जनगणना को आधार बनाकर राज्य को अनुमानित आबादी करीब पंद्रह करोड़ बताया है। इसके साथ ही Bihar की जनसंख्या चौदह करोड़ इक्यानवे लाख इकतालीस हजार तीन सौ सैंतीस हो गई है। इसमें पुरुष सात करोड़ चौवन लाख तिरानवे हजार दो सौ इक्यावन है और महिला की आबादी सात करोड़ छत्तीस लाख अड़तालीस हजार छियासी है। साथ ही आयोग ने बताया है कि Bihar में कुल नौ लाख छियासी हजार नौ सौ बासठ नए मतदाताओं की संख्या में वृद्धि दर्ज की गई है। आयोग के अनुसार लिंगानुपात में भी एक अंक सुधार हुआ है, जिसके तहत प्रति हजार पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या नौ सौ तीन से बढ़कर नौ सौ चार हो गई है। राज्य में पाबंदियों के बीच नहीं रुकेगा शिक्षक नियोजन का काम। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच शिक्षक नियोजन के काम को लेकर के बड़ी उथल-पुथल देखने को मिल रही थी। वहीं आज से प्रतिबंध भी लागू है, लेकिन शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया पर इसका कोई असर नहीं पड़ने वाला है। इसके तहत छठे चरण के प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षकों की काउंसलिंग प्रक्रिया अपने निर्धारित स्केड्यूल पर ही होगी। इस बात पर मुहर खुद शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने लगाई है। उन्होंने कहा कि कोविड प्रोटोकॉल के पालन के साथ निर्धारित स्केड्यूल के दौरान ही काउंसलिंग होगी। इसके तहत दस जनवरी से लेकर पच्चीस फरवरी तक छठे चरण में नियोजित सत्तर हजार चुने गए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग होगी। साथ ही बिना किसी दिक्कत के उन्हें नियुक्ति पत्र भी दिए जाएंगे। बताते चले कि प्राथमिक शिक्षक नियोजन की काउंसलिंग 17 जनवरी से 28 जनवरी तक होनी है। वहीं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए नियोजन प्रक्रिया 10 जनवरी से 18 फरवरी तक पूरी होनी है। Patna में बिना मास्क पहने पाए जाने पर लगेगा फाइन। आज से राज्य Bihar में नाइट कर्फ्यू लागू हो गया है। इस बीच Bihar में कोरोना का हॉटस्पॉट बन चुके राजधानी Patna में आज से कई बंदिशें अलग से लगाई गई हैं। इसके तहत अगर कोई व्यक्ति बिना मास्क के घर से निकलेगा तो पकड़े जाने पर उन्हें फाइन भरना ही होगा। इसके साथ ही सार्वजनिक जगहों पर बिना मास्क के पाए जाने पर इसकी चेकिंग में लगाए गए धावा दल का धावा उन पर होगा और निर्धारित फाइन वसूली की जाएगी। साथ ही साथ गाड़ियों की भी चेकिंग होगी। इसके तहत गाड़ियों के डॉक्यूमेंट्स के साथ ही सवार व्यक्तियों के चेहरे पर मास्क की भी चेकिंग होगी और दोनों की गैर मौजूदगी में फाइन लगाया जा सकता है। बताते चले कि इसके लिए जिला प्रशासन की तरफ से धावा दल की संख्या भी बढ़ा दी गई है। Patna में घूम घूम कर इसकी निगरानी करेंगे। वहीं Patna जंक्शन पर भी रेल प्रशासन ने सख्ती के साथ बगैर मास्क वालों पर एक्शन लेने की बात कह दी है। सूबे में ठंड के कहर से यात्रा सेवाओं पर पड़ रहा है असर। Bihar में ठंड का कहर जारी है और फिलहाल इसमें कहीं से भी कोई राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम शुष्क होने के साथ ही पछुआ हवा का प्रवाह देख रहा है, इस जिस वजह से अधिकतम तापमान सामान्य से भी नीचे चला जा रहा है। शीत का कहर आम लोगों को परेशान कर रहा है, साथ ही साथ यात्रियों की परेशानी का भी सबब बन रहा है, क्योंकि कोहरे की मोटी चादर सुबह देर तक और रात को जल्दी ही बन रही है। इस वजह से बीते दिन Patna और गया में विजिबिलिटी 50 मीटर ही रही थी, जिसके कारण बीते दिन साढ़े दस बजे के बाद Patna एयरपोर्ट पर पहला विमान उतरा। साथ ही कई फ्लाइट समय से लेट रही तो दूसरी तरफ कई ट्रेन भी लेट रही। आपको बता दें कि मौसम विभाग ने कल यानी 7 जनवरी तक Bihar में शीत दिवस का अलर्ट जारी कर रखा है। राजद प्रदेश अध्यक्ष ने जातीय जनगणना पर सीएम को समर्थन देने की कही बात। Bihar में तीसरी लहर की चिंताओं के बीच भी सियासत जारी है और जातीय जनगणना को लेकर फिर भी विपक्ष ने बात करनी शुरू कर दी है। इसको लेकर राजद के प्रदेश अध्यक्ष ने एक बार फिर से आवाज उठाया और सीएम Nitish kumar को आगे बढ़कर इस मुद्दे पर बात करने को कहा है। साथ ही ये भी कहा है कि Bihar में अपने स्तर में भी जातीय जनगणना कराया जा सकता है। इसमें सीएम को हर जरूरी समर्थन राजद की तरफ से मिलेगा। बताते चले कि राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के ने इस बयान बीते दिन पूर्व सीएम राबड़ी देवी के आवास पर आयोजित पार्टी बैठक में शामिल होने के दौरान दिया था। इस दौरान उन्होंने कहा कि Bihar के नेताओं के दो दो बार बैठक करने के बावजूद भी केंद्र सरकार राजी नहीं हुई, लेकिन राज्य सरकार चाहे तो अपने स्तर से जाति आधारित जनगणना करा ले। इसमें सभी दलों की सहमति भी है, मगर सीएम बहाना कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने पूरे आश्वासन दिया है कि महागठबंधन इस बिंदु पर सरकार का समर्थन करेगी। राज्य में इथेनॉल उद्योग लगाने के लिए आसानी से मिलेंगे लोन। Bihar में इथेनॉल उद्योग लगाने की इच्छा रखने वाले लोगों को पैसों की दिक्कत नहीं झेलनी पड़ेगी, क्योंकि अब ऐसे लोगों को आसानी से लोन मिल सकेगा। इसके लिए एक एसओपी को मंजूर कर दिया गया है, जिसके तहत Bihar में बैंक इथेनॉल उद्योग लगाने वालों को आसानी से लोन देगी। बताते चले कि इसकी मंजूरी बीते दिन Patna में आयोजित राज्य स्तरीय बैंकर समिति की उनासीवीं बैठक में दी गई है। इस दौरान उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने सूबे के डिप्टी सीएम और वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद समेत सभी बैंकों के शीर्ष पदाधिकारियों को धन्यवाद दिया। बताते चले कि इस फैसले से अब Bihar में लगने जा रही सभी ethanol उत्पादन इकाइयों को केंद्र के निर्देश पर अन्य राज्यों के लिए तय ब्याज अनुदान स्कीम के तहत ही पांच प्रतिशत मार्जिन और पांच प्रतिशत कोलैटरल पर ऋण मिलेगा। बाल विवाह को रोकने के लिए Bihar में शुरू हुई बड़ी पहल। केंद्र ने लड़कियों की शादी की न्यूनतम उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल तय कर दी है। हालांकि लोगों में जागरूकता की कमी के कारण कई जगह कच्ची उम्र में लड़कियों की शादी कर दी जाती है, जिसे रोकने के लिए Bihar सरकार बड़ी पहल करने जा रही है। इसके तहत किशोरियों को उड़ान अभियान के तहत जागरूक करने के लिए उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। इस अभियान का जिम्मा महिला विकास निगम निभा रही है, जो कि 22 जिलों में शुरू हो गया है। इसके तहत 19 साल की किशोरियों को दहेज और बाल विवाह के दुष्प्रभाव के बारे में जागरूक किया जाएगा। इसके साथ ही इनको कौशल विकास योजना के तहत विभिन्न कोर्सों की ट्रेनिंग देकर आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। बता दें कि इसको लेकर 15 जनवरी को Patna में कार्यक्रम भी आयोजित किया जाना है। राज्य में कई निर्माण प्रोजेक्ट्स पर लग सकता है ग्रहण। Bihar में कई भावी निर्माण प्रोजेक्ट्स और फिलहाल चल रहे प्रोजेक्ट्स के काम में देरी हो सकती है। साथ ही अब निर्धारित समय से इन प्रोजेक्ट्स के पूरा होने की उम्मीद कम दिख रही है। दरअसल इन सब के बीच की वजह कोरोना की तीसरी लहर बताई जा रही है, जिसकी चपेट में Bihar आ चुका है। विशेषज्ञों का कहना है कि पहली और दूसरी लहर में कई प्रोजेक्ट अटक गए थे, वहीं अब तीसरी लहर अपने शुरुआती स्टेज में है। फिलहाल निर्माण कार्य पर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है, लेकिन अगर मामले नियंत्रण से बाहर हो जाएंगे तो निर्माण कार्यों में भी रुकावट आ सकती है, जिसका खामियाजा राज्य में पथ निर्माण के कई बड़े प्रोजेक्ट्स पर देखने को मिल सकता है, जिनमें गंगा नदी पर बने मेगा ब्रिज बिदुपुर से कच्ची दरगाह सिक्स लेन पुल, गांधी सेतु के समानांतर फोर लेन का पुल, मेट्रो रिंग रोड, एक्सप्रेसवे, भवन निर्माण आदि शामिल है। जातिगत जनगणना के खिलाफ भाजपा ऐसे लेगी एक्शन। Bihar में जातिगत जनगणना को लेकर उठ रही मांगों के बीच भाजपा इसे गोलबंद करने की तैयारी में है। इसके तहत अब भाजपा के वैसे नेता जो पिछड़ी, अनुसूचित वर्ग या दलित हैं, उन्हें आगे आकर लोगों के बीच पार्टी का पक्ष रखने की तैयारी की जा रही है। बता दें कि Bihar में एनडीए की सहयोगी दल जदयू और तमाम विपक्ष जातिगत जनगणना करवाना चाहती है, लेकिन भाजपा इस मुद्दे पर केंद्र सरकार के साथ सहमत है और जातिगत जनगणना को कराना सही नहीं मान रही है। लेकिन केंद्र सरकार का पक्ष रखने के लिए भाजपा हर बूथ और पन्ना स्तर पर कमेटी का गठन करने जा रही है, जिसमें पिछड़े, अत्यंत पिछड़े और अनुसूचित वर्ग को जगह दी जाएगी और उनकी जिम्मेदारी तय की जाएगी। Bihar के शिक्षा मंत्री नहीं है Corona positive. Bihar में कोरोना की तीसरी लहर आने के साथ ही संक्रमण ने आम से लेकर खास तक को प्रभावित करना शुरू कर दिया है।
हाल ही में Bihar सरकार के कई मंत्री और नेताओं के Corona positive होने की खबर सामने आई है। इस बीच किसी ने राज्य के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी की भी कोविड पॉजिटिव होने की खबर सोशल मीडिया पर डाल दी थी, जो कि पूरी तरह से गलत जानकारी थी। इस बात को खुद शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने अफवाह करार देते हुए अपने ट्विटर हैंडल से बातों का खंडन कर दिया। इसके तहत उन्होंने बताया कि वो बिल्कुल स्वस्थ हैं और काम कर रहे हैं। साथ ही साथ आने वाले दो दिनों तक अपने बिजी स्केड्यूल की भी जानकारी दी है। इसके तहत उन्होंने आज ए एन सिन्हा इंस्टीट्यूट में कार्यक्रम और दूसरे शिक्षण संस्थानों में उनके कार्यक्रम के बारे में जानकारी दी। कोरोना खतरे के बीच प्रदेश भाजपा कार्यालय हुआ बंद। राजधानी Patna में कोरोना के मामलों में अप्रत्याशित वृद्धि के मद्देनजर राजनीतिक गतिविधियां भी थम रही है। इसके तहत Patna में स्थित भाजपा दफ्तर को बंद कर दिया गया है। इसके तहत आम लोगों के लिए दफ्तर को अगले आदेश तक बंद किया गया है ताकि संक्रमण से सुरक्षा बनी रहे। इसको लेकर पार्टी नेता राकेश कुमार सिंह ने कहा है कि संक्रमण की रफ्तार काफी तेज है, इसीलिए पार्टी दफ्तर में भीड़ भाड़ लगाने से मना किया जा रहा है। जब तक बहुत जरूरी ना हो तब तक लोग पार्टी ऑफिस में ना आए। बता दें कि राजधानी Patna कोरोना बेकाबू हो गया है, जहां एक दिन में हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। वो भी चंद दिनों में ही ये रिकॉर्ड उछाल देखने को मिल रहा है। ऐसे में जरूरी गतिविधियों को ही जारी रखने की सलाह दी जा रही है। सीएम के पिता को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने से नाराज हुए पूर्व आईपीएस। बीते दिन Bihar कैबिनेट में मुख्यमंत्री Nitish kumar के पिता को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने का मामला तुल पकड़ता जा रहा है। इस फैसले पर पूर्व आईपीएस अधिकारी अमिताभ कुमार दास ने आपत्ति जताई है और राज्यपाल को एक लेटर भेजकर मामले की जांच की मांग की है। अपनी चिट्ठी में उन्होंने लिखा है कि Bihar कैबिनेट ने मुख्यमंत्री के पिता कविराज राम लखन सिंह स्वाधीनता सेनानी का दर्जा देते हुए सत्रह जनवरी को राजकीय समारोह करने का फैसला ले चुके हैं। मुझे कैबिनेट के इस फैसले से ऐतराज है। मैं इतिहास का छात्र रहा हूं, बरसों से आजादी की लड़ाई में कविराज राम लखन सिंह का योगदान ढूंढ रहा हूं, जो कि कहीं नहीं मिल रहा है। साथ ही उन्होंने इसे स्वतंत्रता सेनानी घोटाला तक करार दे दिया है और जांच की मांग की है। कोरोना संक्रमण से लोगों को घबराने की जरूरत नहीं। Bihar में दूसरी लहर के थमने के कुछ ही महीने हुए कि अब तीसरी लहर लोगों को डरा रही है। हालांकि जो खौफनाक मंजर दूसरी लहर में दिखा वो इस लहर में दिखा, दिखने की संभावना नहीं है। इस बात का दिलासा स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने दिया है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान स्थिति संकेत देती है कि अधिकांश लोगों को अस्पताल में भर्ती होने की आवश्यकता नहीं है और जिन्हें है वो साठ या उससे अधिक उम्र के हैं। इस दौरान उन्होंने वरिष्ठ नागरिकों से सावधानी बरतने की अपील करते हुए कहा कि घबराने की बिल्कुल कोई जरूरत नहीं है, अपने ऑक्सीजन लेवल की निगरानी करें और एसपीओ2 में गिरावट आने की स्थिति में ही अस्पताल में भर्ती होने की जरूरत है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है कुमार राहुल, बबीता यादव, रंजीत कुमार, मृत्युंजय कुमार, पंकज कुमार दास, रवि कुमार गुप्ता, मुन्ना कुमार, गजेंद्र सिंह, माइकल मुर्मू, वसुंधरा राजे, उतंग्य कुमार, रियाज अहमद, इंडियन सोनिया। इस आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आपके जिलों में भी मास्क को सख्ती से पहनने को लेकर कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।